नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग आप लोगों का फिर से Aarambh के इस प्लेटफॉर्म में स्वागत करता हूं, जहां पे हम लोग डिस्कस करते हैं railway से संबंधित SCIENCE के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। तो जो भी बच्चे railway की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो RRB, चाहे वो group-d की हो, एएलपी की हो, NTPC की हो, चाहे आरपीएफ की हो, किसी भी एग्जाम की अगर वो तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। ये सेशन आप लोगों के लिए रामबाण से कम नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने अभी तक 12 सेशन हमारे हो चुके हैं, ये हमारा 13वां सेशन है और ये हमारी सीरीज चलती रही। जो हमारा, हमने जो टारगेट रखा है कि कम से कम 2000 क्वेश्चनों को डिस्कस करना आपके एग्जाम होने से पहले ही, तो उसी सीरीज को हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। तो जिन बच्चों ने पुराने सेशन ना नहीं लगाए वहाँ पे जाइए, विजिट कीजिए, उनको देखिए, ठीक है। देखिए, अगर आपने इन सारे 2000 क्वेश्चनों को डिस्कस कर लिया तो आप एग्जाम में इन्हीं क्वेश्चनों को देखिएगा, ठीक है, यही क्वेश्चन आपको नजर आएंगे, ठीक है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए ही हम अपनी सीरीज को स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि brain develop from which of the following layer, ठीक है। मस्तिष्क निम्नलिखित में से किस परत से विकसित होता है? Ectoderm, endoderm, mesoderm, both A and B, ठीक है। यहीं पे हमने कल अपने क्लास को छोड़ा था, यहीं से हम लोग कंटिन्यू कंटिन्यू करते हैं क्लास को। एक बार देख लेता हूं, चलो ठीक है। देखिए ब्रेन, तो अब देखिए क्या होता है, कहानी इसकी क्या है कि देखिए जब भी स्पर्म और ओवा, ओवा मतलब ओवरी से निकलने वाला जो एग सेल होता है, ये दोनों जब फर्टिलाइज होते हैं तो एक सेल में कन्वर्ट हो जाते हैं जिसको हम बोलते हैं जायगोट, ठीक है ना। जायगोट एक, एक सिंगल सेल है। अब ये सिंगल सेल क्या करता है, यहाँ पे सेल डिवीजन होती है, बहुत तरह की सेल डिवीजन होती है, और 9 महीने के बाद ये एक सेल एक बेबी में कन्वर्ट हो जाता है, एक बच्चे में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये जो जायगोट है ये क्या करता है, शुरुआत में बहुत सारी सेल डिवीजन चलती हैं, तो सेल डिवीजन बहुत सारी चलती हैं तो बहुत सारे सेल के गुच्छे यहाँ पे आ जाते हैं। और ये सेल के गुच्छे क्या करते हैं, अपने आप को थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं। रीअरेंज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर रीअरेंज नहीं करेंगे तो ये जो गुच्छे हैं इधर उधर चले जाएंगे, तो अपने आप को थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं। रीअरेंज कर से कर लेते हैं तो देखो ये तीन परतों में रीअरेंज हो जाते हैं। ये जो सेल डिवीजन बहुत तरह के हुए हैं, तो सेल के गुच्छे तीन तरह से, तीन लेयरों में अपने आप को इन्होंने रीअरेंज कर लिया, ठीक है ना। और यही सेल आगे चल के हमारे बॉडी के हर एक हिस्से को बनाते हैं, चाहे वो ब्रेन हो, आपकी आंखें हो, आपका नाक हो, हार्ट हो, लीवर हो, किडनी हो, जो भी सिस्टम देख रहे हैं, ब्लड, सब के सब यही तीनों लेयर मिलके बनाती हैं। देखिए कौन कौन सी लेयर है, सबसे जो बाहरी है इसको हम बोलते हैं क्या, एक्टोडर्म। सबसे बाहरी को एक्टोडर्म, जो बीच में है उसको बोलेंगे मीजोडर्म, एम से मिडिल, एम से मीजो, ठीक है, तो मीजोडर्म हो जाएगा ये, ठीक है। और सबसे लास्ट में जो है इसको हम बोलते हैं इंडोडर्म, इंडोडर्म। अब ये ही लेयर क्या करती है, ये तीनों लेयर ही कुछ ना कुछ बनाती हैं। देखिए अब एक्टोडर्म देखो क्या करता है, सबसे बाहरी लेयर जो है, ये हमारी बॉडी की जो आप स्किन देख रहे हैं, चमड़ी जो देख रहे हैं आप, स्किन, ये कौन बनाता है? एक्टोडर्म। और ये क्या बनाता है? हमारे बॉडी के अंदर नर्वस सिस्टम क्यों बनाता है, नर्वस सिस्टम। और नर्वस सिस्टम के अंदर किस किस चीजों को हम देखते हैं? ब्रेन को देखते हैं, स्पाइनल कॉर्ड को देखते हैं, ठीक है ना, न्यूरॉन्स को देखते हैं, न्यूरॉन सेल देखते हैं। ये सब कहाँ कहाँ बनती है? ये एक्टोडर्म में बनती है, ठीक है। मीजोडर्म का काम क्या है? मीजोडर्म देखो क्या करता है, हमारे बॉडी के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम को तैयार करता है, सर्कुलेटरी सिस्टम को डेवलप करता है, ठीक है ना। सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या आ जाएगा? हमारा ब्लड आ जाएगा, ठीक है ना, और क्या आ जाएगा? हार्ट आ जाएगा, ठीक है ना, उस हार्ट आ जाएगा, ब्लड आ जाएगा, उसके बाद हार्ट आ जाएगा। और ये क्या बनाता है मीजोडर्म? ये हमारे बॉडी के अंदर बनाएगा, स्प्लीन को बनाएगा, ठीक है ना, स्प्लीन। तो बहुत सारे हिस्से। वैसे यहाँ पे देखो इंडोडर्म, ये किसको बनाता है हमारे बॉडी के अंदर? ये हमारे बॉडी के अंदर बनाता है रेस्पिरेटरी सिस्टम को, ठीक है ना, रेस्पिरेटरी सिस्टम को। रेस्पिरेटरी सिस्टम के तहत हमारे लंग्स को बनाएगा, ट्रैकिया को बनाएगा, ठीक है, किसको बनाएगा? लंग्स को बनाएगा, ठीक है ना, ट्रैकिया को बनाएगा। और क्या बनाता है ये? डेवलप करता है। और ये करता है किसको? सर्कुलेटरी हो गया, रेस्पिरेटरी हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम को, ठीक है ना, डाइजेस्टिव सिस्टम को भी ये डेवलप करता है। तो डाइजेस्टिव ट्यूब देख रहे हैं वो कहाँ से बनी है? ये इंडोडर्म से बनी है, ठीक है ना। उसके बाद ये क्या बना देगा? आपका लीवर बनेगा, इसी से बनेगा, लीवर बनेगा। फिर लीवर के नीचे ही एक रहती है गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर कोई बनाएगा। फिर दो और ग्रंथियां होती हैं, कौन कौन सी? थायराइड होती हैं, पैराथायराइड होती हैं, इन सभी ग्रंथियों को ये भाई सब बनेंगे। कौन? ये इंडोडर्म। हमसे क्या पूछा कि ब्रेन कहाँ से डेवलप हुआ, किस लेयर से? तो यहाँ पे देखो एक्टोडर्म क्या बनाता है? नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम के तहत ही ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, एक्टोडर्म, ठीक है, बात समझ भाई। तो सारी चीजें यहीं पर डिस्कस कर ली हमने, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following is use to make non stick cookwares, ठीक है ना। निम्नलिखित में किसका उपयोग नॉन स्टिक कुकवेयर्स बनाने के लिए किया जाता है? कुकवेयर्स का मतलब जो हम वैसे बर्तन जो खाने बनाने में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, खाना बनाने में इस्तेमाल करते हैं, कुकवेयर्स को बोला जाता है। ऑप्शन क्या है? पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन, पॉलीस्टाइरीन और कौन सा <coughs> पॉलीइथिलीन टेरेफ्थैलेट, ठीक है। ये है चार ऑप्शन आपके पास हैं। अब देखिए इसमें क्या होगा राइट आंसर। देखिए नॉन स्टिक के बारे में बहुत सुना होगा आपने। अब जब भी देखते हैं कि आजकल ट्रेंड चल गया है नॉन स्टिक बर्तनों का यूज़ करने का, ठीक है। नॉन स्टिक बर्तनों में क्या होता है, बेसिकली एक क्या की जाती है, बर्तन होती है, बर्तन होता है, उसके ऊपर एक लेयर आपने देखी होगी ब्लैक कलर की होगी, ठीक है ना। जो नॉन स्टिक बर्तनों में खाना बनाते हैं उनको पता है। तो जो लेयर जो होती है बेसिकली वो लेयर किसकी होती है, टेफ्लॉन की। टेफ्लॉन एक तरह का कंपाउंड है जिसका इस्तेमाल किया जाता है नॉन स्टिक बर्तनों में ठीक है ना। तो टेफ्लॉन की लेयर रहती है, ब्लैक लेयर जो रहती है, ये यही रहता है। अब ऑप्शन में आप देखेंगे टेफ्लॉन है ही नहीं, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपसे क्या पूछा गया है, आपसे पूछा गया टे-, टेफ्लॉन का केमिकल फॉर्मूला। अगर केमिकल फॉर्मूला पता है तभी आप इसका राइट आंसर दे सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे होता क्या है। अच्छा देखो टेफ्लॉन को बनाते हैं कैसे हम लोग, ठीक है, ये तो समझ में आएगा टेफ्लॉन है, ये टेफ्लॉन है ये। अब देखो टेफ्लॉन को कैसे बनाते हैं हम लोग, क्या करते हैं हम लोग, लेते हैं टेट्रा, टेट्राफ्लोरो इथीन, ठीक है। इसका फॉर्मूला कैसे होता है, देखो C F double bond C F, ठीक है ना। ये होता है एक सिंगल, ठीक है ना, सिंगल यूनिट है। इसके हमने एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स लिए, एन नंबर बहुत सारे हैं, बहुत सारे एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स लिए, और इसको हमने क्या किया, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर में रखा। और हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर में क्या कर रहे हैं, इन सारे के सारे जो एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स लिए हमने, इनको हम जोड़ना चाहते हैं। और ये high pressure and high temperature में क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं। तो जुड़ने के बाद देखो स्ट्रक्चर कैसे बनता है, ये बन जाता है सी एफ सी एफ, ठीक है, अरे यार सी एफ, फिर सी एफ, फिर सी एफ, ठीक है ना, यहाँ पे भी सी एफ। तो ऐसे बहुत लंबी चैन बन जाती है, ठीक है ना, लंबी चैन, ठीक है ना, ये बहुत लंबी चैन है, यहाँ पे ऐसे नहीं चार ही हैं, बहुत सारे हैं, एकदम एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं। तो अब इसका नाम क्या पड़ जाता है, अब देखिए बहुत सारे हैं तो बहुत सारे जब होते हैं तो हम किस, क्या यूज करते हैं, पॉली। तो ये क्या बन जाएगा, पॉली टेट्रा फ्लूरो इथिलीन, ठीक है ना, इथिलीन, ठीक है ना, क्या बन गया, पॉली टेट्राफ्लोरोइथिलीन। पॉली क्यों, क्योंकि बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपस में क्या हो गए हैं, जुड़ गए हैं, और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोल देते हैं टेफ्लॉन, ठीक है ना। यही आपसे पूछा है, देखिए कहाँ पे है ऑप्शन में, तो पॉलीवेनाइल ये तो खत्म हो गया, पॉलीस्टाइल ये भी खत्म, पॉली टेट्राफ्लोरोइथिलीन ये रहा ऑप्शन नंबर बी, यही होगा आपका राइट आंसर, ठीक है ना, बी नंबर हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। तो ऐसे पूछ लिया जाता है बहुत। देखिए एग्जाम में क्या होता है कि कभी-कभी थोड़ा सा एडवांस लेवल में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आपको उसमें थोड़ा सा हिचका, हिचकिचाना नहीं है आपको, ठीक है ना। अगर आपको, वही मैं हमेशा बोलता हूँ कि तैयारी आपकी हमेशा एक स्टेप आगे होनी चाहिए, एक स्टेप एडवांस होनी चाहिए, तभी आपका सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। चलो बढ़े आगे, तो नॉन स्टिक बर्तनों में इसको यूज किया जाता है। चलिए next question, which of the following compound added to LPG liquefied natural gas to make its odour detectable, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा यौगिक द्रवक्रीन प्राकृतिक गैस में उसकी गंध को पहचाने के, पहचाने यौगिक के लिए मिलाया जाता है, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, आप घर में गैस यूज करते हैं, जैसे कि कौन सी गैस, एलपीजी गैस, ठीक है, एलपीजी गैस यूज करते हैं। एलपीजी गैस में क्या रहता है जिसको हम जलाते हैं, उसमें रहता है ब्यूटेन, एंड प्लस प्रोपेन, ठीक है ना, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये दोनों मिलके ये, ठीक है ना, एलपीजी में क्या रहता है, ब्यूटेन एंड प्रोपेन, जिसको हम जलाते हैं और एनर्जी हमको मिलती है। अब मान लेते हैं कि अब कभी भी जब ज-, गैस लीक होता है तो आपको एक गंध, एकदम अजीब सी गंध, आपको तीखी गंध आपको फील मतलब आती होगी, कभी आपने महसूस किया होगा। तो आखिर वो है क्या? देखिए ये जानबूझ के इसमें डाला जाता है। क्यों? क्योंकि मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि ये जो तीखी गंध जो आपको आ रही है उस केमिकल को उसमें नहीं डाला गया, किसमें, एलपीजी के सिलेंडर में, गैस लीक होगी तो आपको पता नहीं चलेगा। और गैस लीक हो रही है आपको पता नहीं चला, आपने सलाई मारी, गैस भी उड़ गया और आप भी उड़ जाएंगे, ठीक है ना, सीधे यमराज जी के पास पहुंच जाएंगे। इसीलिए इसमें क्या किया जाता है, एक खास तरह के केमिकल को मिलाया जाता है ताकि जब भी गैस लीक हो तो आपको पता चल जाए। तो बेसिकली इसमें क्या मिलाया जाता है, इसमें मिलाया जाता है इथाइल मरकैप्टन, ठीक है ना, इथाइल मरकैप्टन मिलाया जाता है। तो इसमें प्लस में क्या कर देंगे, इथाइल मरकैप्टन, ठीक है। और जब भी लीकेज होता है तो हमको पता चल जाता है। लेकिन यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है आपके पास है, एक इथाइल मरकैप्टन और मिथाइल मरकैप्टन। कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई इथाइल मरकैप्टन होगा आंसर कि मिथाइल मर-, मिथाइल मरकैप्टन होगा। तो कैसे याद करेंगे? देखो बेसिकली हम जला रहे हैं एलपीजी को, तो एलपीजी से हमको क्या मिल रही है, एनर्जी मिल रही है, मिल रही है कि नहीं? तो यहां से ई से भी क्या मिल जाएगा, एनर्जी। तो इस हिसाब से इसको याद कर सकते हैं। तो इथाइल मरकैप्टन हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, कथन और कारक वाले, ठीक है ना, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत सारे पूछे जा रहे हैं, कथन और कारक बताइए, ठीक है ना। असर्शन और रीजन, क्वेश्चन क्या दिया देखिए, पढ़ते हैं हम। Chlorella and spirulina are use as a food supplement by the space traveller, ठीक है ना, ये आपका हो गया असर्शन। रीजन में देखिए क्या दिया हुआ है, chlorella and spirulina are unicellular algae, ठीक है। कथन क्या है, कोलेरा और स्पिरुलिना का उपयोग अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा भोजन के पूरक के रूप में किया जाता है, ठीक है। कारण क्या दिया है, कोलेरा और स्पिरुलिना एक कोशिका शैवाल है। देखिए स्पेस, जैसे कि आपने देखा होगा कि स्पेस स्टेशन है, ठीक है ना, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो हमारे अर्थ के चारों तरफ <clears throat> चक्कर काटते रहता है, और वहां पे बहुत तरह के परीक्षण किए जाते हैं, तो बहुत सारे एस्ट्रोनॉट को यहाँ पे भेजा जाता है टाइम टू टाइम। अब जो भी एस्ट्रोनॉट वहाँ पे <clears throat> तो ऐसा तो है नहीं कि उन लोगों को दाल चावल के साथ यहाँ से भेजा जाए कि भैया आप खाने पीने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए, तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे इनको गैस वैस की व्यवस्था कर दी गई है, जाइए वहाँ पे दाल चावल अपने से बनाइएगा और खाइएगा। क्या ऐसा हो सकता है? मान लेते हैं वहाँ पे अगर हम कुछ चीज़ें जलाएं, मान लेते हैं कुछ खाना बनाने के लिए हमको कुछ भी जलाना होगा, तो जलाएंगे तो क्या होगा कि स्पेस जो स्टेशन है उसके अंदर तो खुद ऑक्सीजन कम, ऑक्सीजन कम रहती है, अगर मैं जलाऊंगा तो आसपास की जितनी ऑक्सीजन वो भी बर्न हो जाएगी, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी स्पेस स्टेशन में, तो बेचारे एस्ट्रोनॉट क्या हो जाएंगे, भगवान को प्यार हो जाएंगे, दिक्कत है वहाँ पे, तो हम जला नहीं सकते वहाँ पे चीज़ों को, और इतनी सारी चीज़ें हम लेके भी नहीं जा सकते हैं स्पेस स्टेशन में। तो देखो क्या किया जाता है कि कुछ खास तरह के एल्गी होते हैं जो बहुत ही रिच प्रोटीन होते हैं, उनमें विटामिन्स बहुत अच्छे रहते हैं, न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं, तो उनको क्या किया जाता है एक टैबलेट के फॉर्म में, टैबलेट के फॉर्म में दिया जाता है किसको, एस्ट्रोनॉट को, जो स्पेस सेंटर में, स्पेस वहाँ पे। तो एस्ट्रोनॉट उसको खाते हैं और अपनी जो भी उसकी ज़रूरत है, न्यूट्रिएंट्स की जो भी बॉडी की होती है, वो उसकी फुलफिल हो जाती है, ठीक है ना। तो खास तरह की एल्गी से इस तरह के टैबलेट को बनाया जाता है। तो कौन-कौन से हैं, एक है भाई कोलेरा और एक है स्पिरुलिना। तो कोलेरा यहाँ पे लिखते हैं, कोलेरा और स्पिरुलिना में क्या होता है, देखो ये जो है कोलेरा बेसिकली ये एक ग्रीन एल्गी है, ठीक है ना, ग्रीन एल्गी है ये। और ये भाई साहब कौन सा है, ये है ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है ना, एल्गी। ये भी, ये दोनों कौन से हैं, यूनिसेलुलर हैं, मतलब कि एक ही सेल, एक ही यूनिसेलुलर का मतलब क्या हुआ, एक सेल से बने हुए, यूनिसेलुलर है ये, एक ही सेल से बने हुए। और क्या ये प्रोटीन रिच है, बहुत ज्यादा प्रोटीन इनके अंदर, न्यूट्रिएंट्स बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, मिनरल्स बहुत सारे हैं। तो जो भी एस्ट्रोनॉट इसको खाता है तो उसके जो भी उसकी जरूरत होती है वो फुलफिल हो जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ऑप्शन क्या दिया हुआ है पहला कि कोलेरा और spirulina are use as the food supplement by the space, तो ये बिल्कुल सही है, कथन जो है हमारा बिल्कुल सही है क्योंकि इसी की टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं एस्ट्रोनॉट। दूसरा दिया हुआ है कि chlorella and spirulina are unicellular algae, ये भी सही है। यहाँ पे हमने देखा ये कौन सा है, यूनिसेलुलर, एक, एक सेल का बना हुआ रहता है, ठीक है ना, तो ये भी सही है। ऑप्शन क्या रीजन भी सही है। अब चलो यहाँ पे देखते हैं option number A, both assertion and reason are correct, बिल्कुल, and reason is the correct explanation for assertion. क्या ये बात सही है? यहाँ पे देखो क्या बोला है कि ये दोनों तो स्टेटमेंट सही है, क्या ये जो रीजन दिया हुआ है इसके ऊपर क्या कर रहा है, एक्सप्लेनेशन इसका दे रहा है? नहीं दे रहा है। क्यों? यहाँ पे अगर एक्सप्लेनेशन ये रहता है कि भाई कि यहाँ पे है कि जो एस्ट्रोनॉट है वो खा रहा है किसको, किसको, कोलेरा और स्पिरुलिना को, क्योंकि हाई प्रोटीन रिच है ये, ठीक है। रीजन में अगर ये रहता, यहाँ पे लिखा रहता कि नहीं भाई कि कोलेरा और spirulina high protein rich protein के हैं, ठीक है ना, साथ साथ मिनरल न्यूट्रन भी ये भी रहता, तो हम उसको इसका सही एक्सप्लेनेशन मान सकते थे। लेकिन यहाँ पे सिंपली क्या बोला कि ये यूनिसेलुलर है, तो ये इसका तो एक्सप्लेनेशन हो नहीं सकता है, इस हिसाब से ये ऑप्शन खत्म हो जाएगा। ये दोनों सही है लेकिन जो रीजन है वो इसको एक्सप्लेन ढंग से नहीं कर रहा है, तो इस हिसाब से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, both assertion and reason are correct, reason is not correct explanation for assertion, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। चलिए, which of the following bond found in ozone layer, ठीक है ना, निम्नलिखित में कौन सा बंधन पाया जाता है, किसमें, ओजोन परत में, ओजोन लेयर में, ठीक है ना, ओजोन लेयर। ओजोन लेयर की बात करूं तो ओजोन लेयर का फॉर्मूला क्या होता है, ओ थ्री, ठीक है ना, ओ थ्री हम इसको बोलते हैं, ओ थ्री ओजोन लेयर। अब देखिए ओजोन लेयर जो है बेसिकली ये कहाँ पे है, हमारे वायुमंडल में, ठीक है ना, वायुमंडल के कहाँ पे, स्ट्रेटोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल में ये हमारे अर्थ से लगभग 15 से 35, ठीक है ना, 15 से 35 किलोमीटर ऊपर में, ठीक है ना। इसका काम क्या है ओजोन लेयर का? ओजोन लेयर का काम है कि अल्ट्रावायलेट रे जो आती है सन से, ठीक है ना, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है ना, और एब्जॉर्ब कर लेता है कहाँ पे? वायुमंडल में। फिर बाकी जो रिमेन लाइट है वो हमारे पास पहुंचती है। और ऐसा क्यों करता है? मान लेते हैं कि ओजोन लेयर नहीं रहे तो क्या होगा? तो ओजोन लेयर नहीं होगा तो अल्ट्रावायलेट रे जो आ रही है सन से वो डायरेक्ट हमारे पास पहुंचेंगी और उससे हमें बहुत तरह की बीमारियां हो सकती हैं। स्किन कैंसर हो जाएगा, आंख में मोतियाबिंद हो सकता है, अर्थ का टेम्परेचर ऑलरेडी बढ़ जाएगा, तो इस तरह की प्रॉब्लमें आ जाएंगी। तो ओजोन लेयर हमारी सुरक्षा करता है, ठीक है। तो ओ थ्री, अब ओ थ्री जो है बेसिकली इसको एक ओजोन लेयर को इसकी मोटाई को मेजरमेंट करने के लिए भी एक यूनिट होती है, इसको बोलते हैं डॉब्सन। तो डॉब्सन साहब ने इसे बताया था, इसीलिए डॉब्सन यूनिट इस्तेमाल की जाती है। वो बात अलग है, हम लोग इसको आज पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने में लगे हुए हैं, ठीक है, क्योंकि परफ्यूम रेफ्रिजरेटर में क्या यूज़ किया जाता है? सी एफ सी, ठीक है ना। ये सी एफ सी जाता है ओजोन के पास, ओजोन को क्या करता है ये, उसके साथ उसको पर, उसकी ओजोन की जो परत है उसको क्या कर रहा है, वो उसको और पतला करते जा रहा है, ठीक है ना। ओजोन लेयर में छेद भी हो गया एक जगह, आपको पता भी चला होगा। तो अब ओजोन लेयर में कौन कौन से बॉन्ड है ये हम पता करते हैं। देखो यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं, covalent bond, covalent and co coordinate bond, coordinate bond and ionic and covalent bond. मान लेते हैं मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता कि कौन सा भैया इसमें बॉन्ड है, कैसे पता करें? कुछ नहीं करना है। ओ थ्री है तो तीन ऑक्सीजन है, तो तीन ऑक्सीजन मैंने ले लिए, एक यहाँ पे ऑक्सीजन ले लिया स्पेस, एक यहाँ पे ले लिया और एक यहाँ पे ले लिया, ठीक, कुछ नहीं करना, बस तीन ऑक्सीजन ले लिए। अब मुझे बताइए कि ऑक्सीजन की वैलेंसी, वैलेंसी क्या होती है? सिक्स। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है इसके पास? सिक्स। तो सिक्स मैंने यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन डाल दिए, ठीक है ना, सब पे। एकदम आसान है, एकदम ध्यान से देखना, चीजों को समझना, ठीक है। छह छह इलेक्ट्रॉन है। अब देखो कोई भी ये ऑक्सीजन को अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की चाहिए? आठ। तो मतलब कि आठ इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाएंगे तो इसका पेट भर जाएगा, फिर नहीं खाएगा, फिर ये भाई साहब आराम से स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आठ चाहिए, इसको भी आठ, इसको भी आठ चाहिए। अब इसके पास है कितने हैं? छह। इसके पास कितने हैं? छह। इसके पास भी छह है, इसके पास भी छह है। अगर आठ किसी तरह पूरा ले तो उसके बाद ये स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। अब कैसे पूरा है? अब मान लेते हैं कि ये दो इलेक्ट्रॉन अगर इसको दे दे, ठीक है, मान ले ये ऑक्सीजन है और इसके पास छह है, ये इससे दो इलेक्ट्रॉन ले ले तो इसका काम बन जाएगा, इसका पेट भर जाएगा, फिर तो ये स्टेबल हो जाएगा। लेकिन ये भाई साहब परेशान हो जाएगा, क्योंकि तब तो इसको चार इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे? चार, और चार इसको और चाहिए अपना पेट भरने के लिए, चार इलेक्ट्रॉन कहां से लाएगा? मुश्किल है। तो ये इलेक्ट्रॉन दे नहीं सकते हैं, ये भी इसको नहीं दे सकता, दिक्कत हो जाएगी। अब यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं भाई, इलेक्ट्रॉन तो दे नहीं सकते हैं, तो ये अपने पड़ोसी इलेक्ट्रॉन को, मतलब ये इसका पड़ोसी है, ये पड़ोसी इसको बोलेगा कि भैया हम तुमको इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकते हैं, नहीं तो हमको भूखा सोना पड़ेगा। तो क्या करें? तो ऑक्सीजन ये दोनों पड़ोसी आपस में बात करेंगे, बोलेंगे क्या करते हैं हम लोग, एक काम करते हैं, क्या करते हैं कि तुम ये, हम दोनों मिलके क्या करते हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन इसको शेयर कर लेते हैं, ठीक है ना, शेयर कर लेते हैं, ठीक है ना, हम दोनों के पास ही रहेगा ये इलेक्ट्रॉन, शेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी, तो यहाँ पे क्या होगा कि ये छह इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे दो, ये आपस में इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लेंगे। कलर चेंज कर लेते हैं, ज्यादा सही रहेगा, ठीक है। ये आपस में इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेंगे, ठीक। यहाँ पे अब देखो दो, दो चार, दो छह, दो आठ, इसका ऑक्टेट पूरा हो गया, ठीक। अब यहाँ पे देखो, अब इस ऑक्सीजन का क्या हाल समाचार है, इसके पास भी कितना थे, एक दो तीन चार पाँच छह और दो ये हो गए इसके, तो ये इसके साथ इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा। तो अब देखो इन दोनों का काम हो गया, इलेक्ट्रॉन को शेयर कर रहा है। और जब भी इलेक्ट्रॉन को शेयर करने के बाद जो बॉन्ड बनता है उस बॉन्ड को बोलते हैं हम लोग कोवैलेंट बॉन्ड, ठीक है ना, कोवैलेंट बॉन्ड, ठीक है ना, सहसंयोजक बंधन। अब यहाँ पे तो इन दोनों का काम तो हो गया, इन दोनों का पेट भर गया, लेकिन ये भाई सब छाती पीट रहा है कि भैया हमेरा क्या होगा, ठीक है ना, मेरे लिए भी तो कुछ उपाय करो, दो इलेक्ट्रॉनों को भी चाहिए। अब यहाँ पे देखो या तो इससे या इससे, किसी से भी। अब यहाँ पे देखो ये जो इलेक्ट्रॉन है इसके दो इसके पास एक्स्ट्रा है, यहाँ पे देखो चार इलेक्ट्रॉन इसके पास भी है, चार इलेक्ट्रॉन इसके पास में फ्री है, अभी किसी के साथ बॉन्डिंग नहीं की है। अब इन्हीं में से देखो या इसके पास में ये है, तो ये क्या बोलेगा इसको कि भाई तुमको टेंशन नहीं लेना है, हम यहाँ पे जिंदा हैं, हम तुमको इलेक्ट्रॉन दे देंगे, ठीक है ना। तो ये जो इलेक्ट्रॉन जो है इसके पास, इसको हम बोलते हैं लोन पेयर, ठीक है ना, दो इलेक्ट्रॉन इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, लोन पेयर। तो ये अपना एक लोन पेयर इस ऑक्सीजन को दे देगा कि लो भैया तुम रखो, तुम भी भैया क्या करो, तुम भी अपना पेट भरो, ठीक है ना। तो जब इलेक्ट्रॉन, जब लोन पेयर शेयर होता है, ठीक है ना, तो उससे जो बॉन्ड बनता है उसको हम बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो अब तो यहाँ पे स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, ऑक्सीजन इसके साथ डबल बॉन्ड और इसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कोऑर्डिनेट बॉन्ड को लोन पेयर जब शेयर होता है तो उसको ऐसे हम क्या करते हैं, इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे कोवलेंट बॉन्ड भी है और कौन सा कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी है, कोवलेंट और कोऑर्डिनेट। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, कोवलेंट एंड कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ठीक है ना। कौन कौन सा है, सहसंयोजक और उप सहसंयोजक बंधन दोनों है ऑक्सीजन में, ठीक है, किसमें, ओजोन लेयर में। समझ में आई बात, कैसे बना समझ में आया, ठीक है, बढ़ाएँगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the element having no neutron in the nucleus of its atom. वह तत्व जिसके परमाणु के नाभिक में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता है, hydrogen, nitrogen, lithium and helium. तो आपको पता है जैसे कि टोटल जितने भी एलिमेंट आपने देखेंगे पीरियडिक टेबल में टोटल कितने पीरियड, कितने एलिमेंट हैं, 118 हैं।
अब इन एटम एलिमेंट का एक देखो, किसी भी एटम के संरचना का नेचर क्या होता है, उसकी संरचना का नेचर क्या होता है कि उसके पास इलेक्ट्रॉन भी रहेंगे, प्रोटॉन भी रहेंगे, न्यूट्रॉन भी रहेंगे, ठीक है ना। क्या क्या रहेगा उसके पास? इलेक्ट्रॉन, ये प्रोटॉन रहेगा। प्रोटॉन कहाँ रहता है? सेंटर में। इसको हम पॉजिटिव से क्यों डिनोट कर रहे हैं? क्योंकि इसके पास पॉजिटिव चार्ज है। और यहीं पे न्यूट्रॉन भी रहता है, ठीक है ना। तो ये दोनों भाई भाई हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों भाई एक साथ रहते हैं। यहाँ पे बाहर में रहता है न्यूट्रॉन, ये भाई सांड की तरह हमेशा बाहर में घूमते रहता है, ठीक है ना। ये सांड की तरह हमेशा बाहर घूमते रहता है। तो एक एटम की संरचना इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से होती है, ठीक है। तो जितने भी एलिमेंट देख रहे हैं पीरियडिक टेबल में, सब में न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, बस एक को छोड़ के, वो कौन है? हाइड्रोजन। ये भाई साहब को छोड़ के इसमें क्या है कि सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, ठीक है ना। प्रोटॉन और सॉरी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन है, इसके अंदर न्यूट्रॉन नहीं है। तो न्यूट्रॉन बस इसी के अंदर नहीं होते हैं। तो आप बोलेंगे सर ये कैसे आप बात बोल रहे हैं, हम इस बात को नहीं मानेंगे, आप हमको प्रूफ दीजिए, ठीक है। तो चलो मैं आपको इस बात को प्रूव करता हूं। कैसे? देखो एटॉमिक मास कैसे हम किसी का फाइंड आउट करते हैं। एटॉमिक मास देखो कैसे फाइंड आउट करते हैं। एटॉमिक मास बराबर क्या लिखते हैं? नंबर ऑफ प्रोटॉन, ठीक है, प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। अब बताओ हाइड्रोजन का मास कितना होता है? एक, ठीक है ना। नंबर ऑफ प्रोटॉन इसके अंदर कितने हैं? एक। हमको निकालना नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, तो एन बराबर क्या लिखेंगे? ये इधर जाएगा जीरो। पता चल गया, ठीक है ना, ये पता चल गया प्रूफ कि हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होती है? जीरो, इसके अंदर न्यूट्रॉन नहीं होता है, ठीक है। चलो बढ़ाया गया। The cement factory labourers are prone to, अच्छा सीमेंट फैक्ट्री के मजदूरों को निम्नलिखित बीमारियों का खतरा होता है, ठीक है। कौन का, कौन कौन सा? ल्यूकेमिया, बोन मेरो डिजीज, और कौन सा है? एस्बेस्टोसिस या साइटोसिलिकोसिस। अब देखिए होता क्या है कि बहुत सारी अलग-अलग फैक्ट्री हैं, ठीक है ना। अलग-अलग फैक्ट्रियों में जब वर्कर काम करते हैं तो उनको अलग-अलग तरह की बीमारियां भी हो जाती हैं। ऐसा क्यों होता है? जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ किसकी, सीमेंट फैक्ट्री की। तो सीमेंट फैक्ट्री की बात करूँ या ग्लास फैक्ट्री, दोनों में ही देखेंगे क्या कि एक खास तरह का तत्व यूज किया जाता है जिसको बोलते हैं सिलिका, ठीक है, सिलिका। जैसे मैं जो सीमेंट ही बनाना, तो सीमेंट कैसे बनता है, तो यहाँ पे लाएंगे क्या, क्विक लाइम मैं यूज करूंगा, फिर इसमें डालूंगा सिलिका एस आई ओ टू, फिर इसमें कलर चेंज करता हूँ, आई थिंक विजिबल है कि नहीं, ये आई थिंक विजिबल होगा, ठीक है। क्या ये क्विक लाइम और सिलिका, इसको बोलते हैं सिलिका, प्लस यहाँ पे क्या लेंगे, एल्युमिनियम ऑक्साइड लेंगे, ठीक है ना। अब प्लस थोड़ा सा इसमें क्या डाल देंगे हम, जिप्सम। जिप्सम डालेंगे तो क्या बन जाएगा मेरा, सीमेंट बन जाएगा। तो सीमेंट बनाने का ये प्रोसेस होता है, ठीक है ना। इन तीनों को मिलाता है। अब सीमेंट में किसका यूज कर रहे हैं, सिलिका।
सीमेंट में भी और ग्लास में भी दोनों जगह सिलिका का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखो सिलिका क्या होता है, सिलिका के जो पार्टिकल होते हैं, ठीक है ना, धूल कणों की तरह हवा में पूरे तरह से क्या वो करते हैं, उड़ते रहते हैं, ठीक है ना, हवा में उड़ते रहते हैं। तो जब भी वर्कर सांस लेगा तो सांस जब भी लेगा तो सिलिका के जो पार्टिकल होते हैं वो सीधे हमारे लंग्स में पहुंच जाते हैं। और लंबे समय तक जब काम करेंगे तो वो क्या होता है, वो पार्टिकल क्या होते हैं, वो धीरे धीरे डिपॉजिट होने लगे। कहाँ पे? हमारे लंग्स में। और इसके बाद कुछ समय के बाद होता है कि लंग्स से रिलेटेड डिजीज हो जाता है, और उस डिजीज को क्या बोलते हैं हम लोग, हम उसको बोलते हैं क्या, साइटोसिलिकोसिस। इसी को क्या बोल देते हैं हम लोग, साइटोसिलिकोसिस। किससे रिलेटेड है? सिलिका से। तो सिलिका से रिलेटेड है, इसी वजह से इसका नाम क्या है, सिलिकोसिस, ठीक है, साइटोसिलिकोसिस इसको हम बोलते हैं। तो सांस सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो, तो सीमेंट फैक्ट्री यहाँ पे पूछा है, ठीक है ना, सीमेंट फैक्ट्री हो या ग्लास फैक्ट्री, क्योंकि ग्लास फैक्ट्री में भी किसका इस्तेमाल किया जाता है, सिलिका। तो अलग-अलग फैक्ट्रियों में अलग-अलग तरह की डिजीज हो जाती है वर्करों को। जैसे एक और मैं आपको बताऊंगा, जैसे मान लेते कि जैसे कोल माइन है, ठीक है ना, कोयले की खदान है, वहां पे कोई वर्कर काम कर रहा है, तो कोल माइन में देखो क्या होगा, कोल माइन में भी क्या होगा कि जब कोयले के जो पार्टिकल होते हैं वो एयर में, ठीक है ना, धूल कणों की तरह क्या करते हैं, एयर में मूवमेंट घूम रहे हैं, सांस लिए अंदर घुस गए लंग्स में, तो इसकी वजह से क्या होता है, एक बीमारी हो जाती है जिसको हम बोलते हैं black lungs, black lungs disease, ठीक है ना, ब्लैक लंग्स डिजीज। उसी तरह से मान लेते हैं कि कॉटन फैक्ट्री है, ठीक है ना, कपास जहां पे देखते हैं, तो कपास जहां पे आप देख रहे हैं, कपास का कलर कैसा होता है, व्हाइट, ठीक है, व्हाइट कलर का होता है। तो इसके जो छोटे-छोटे फाइबर रहते हैं वो भी क्या करते हैं, जब छोटे-छोटे फाइबर एयर में मूवमेंट करने लगते हैं, जब सांस लेते हैं अंदर घुसा लंग्स में, तो लंग्स में भी एक तरह की बीमारी हो जाती है, इसको बोलते हैं व्हाइट लंग्स डिजीज, ठीक है ना। तो ये कुछ खास तरह के, अ, फैक्ट्रियां हैं जहां पे काम करने से वर्करों को कुछ ना कुछ बीमारी हो जाती है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is, uh, what is the reason behind quick rise in temperature of sand compare to the sea, ठीक है ना, समुद्र की तुलना में रेत के तापमान में तेजी से वृद्धि के पीछे क्या कारण हो सकता है, ठीक है ना। Latent heat of sand is equal to the latent heat of water, latent heat of sand is less than latent, uh, the that of water, specific heat of sand is less than less than that of water, specific heat of sand is equal to the specific heat of water. अब देखो क्या होता है, इस फेनोमेना को कभी आपने ऑब्जर्व किया होगा, जब आप कहीं भी बीच चीज गए होंगे, कभी गोवा गए होंगे, गोवा के बीच में गए होंगे तो आपको पता चला, नहीं गए तो जाओ भाई, ठीक है ना, थोड़ा बहुत तो जरूरी है ये सब चीज़ें, घूमना फिरना। तो जब भी आप किसी बीच पे जाएंगे, ठीक है ना, तो आप देखेंगे वहां पे सैंड भी रहता है, पानी भी रहेगा, ठीक है ना, समुद्र का पानी। अब देखो है कहाँ कहानी यहाँ पे कि मान लेते हैं कि यहाँ पे पानी है, ठीक है ना, समुद्र का पानी है, यहाँ पे क्या है, सैंड है, ठीक है ना। अब यहाँ पे मेरा सन है, सन क्या कर रहा है, सन की लाइट यहाँ पड़ रही है, तो सन की लाइट पड़ रही है, बेसिकली सन की लाइट क्या कर रही है, उसको एनर्जी दे रही है, ठीक है ना, एनर्जी, हीट एनर्जी मिल रही है इसको, पानी को भी और सैंड को भी। तो अब देखो दोनों को इक्वल अमाउंट ऑफ एनर्जी मिल रही है कि नहीं सन से, ठीक है ना, दोनों को इक्वल अमाउंट ऑफ एनर्जी मिल रही है, लेकिन यहाँ पे जो सैंड है वो जल्दी गर्म हो जाता है, तुरंत गर्म हो जाता है, ठीक है ना, वही पूछा क्विक राइज, जल्दी ये टेम्परेचर इसका बढ़, मतलब कि राइज हो जाता है, लेकिन पानी का टेम्परेचर जल्दी रेज नहीं करता है, वो धीरे धीरे मतलब कि उसका टेम्परेचर रेज करता है, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है जबकि दोनों को इक्वल अमाउंट ऑफ एनर्जी मिल रही है? इसके पीछे की कहानी क्या है, इसको बेसिकली इसके पीछे की कहानी है स्पेसिफिक हीट से। स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक हीट की वजह से ऐसा हो रहा है, ठीक है ना। स्पेसिफिक हीट की वजह से क्यों हो रहा है, देखिए ऐसा क्यों होता है। देखिए स्पेसिफिक हीट का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज को मुझे एक डिग्री से किसी भी किसी भी सब्सटेंस का अगर मुझे एक डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर बढ़ाना है तो जो अमाउंट ऑफ एनर्जी मैं दूँगा उसी को बोलते हैं स्पेसिफिक हीट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या रहा है कि आखिर पानी सैंड क्यों जल्दी गर्म हो रहा है, पानी क्यों नहीं हो रहा है, ऐसा इसलिए क्योंकि देखो पानी की जो है, पानी जो है वाटर का जो स्पेसिफिक हीट होता, होता है वो ज्यादा होता है किससे, सैंड की तुलना में, ठीक है ना। तो इसी वजह से पानी लेट से गर्म हो रहा है और सैंड जल्दी गर्म हो जा रहा है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, specific heat of sand is less than the water, option number C. और ऐसा हो भी क्यों रहा है, मान लेते हैं स्पेसिफिक हीट भी ज्यादा है तो आखिर पानी सैंड क्यों जल्दी गर्म हो रहा है? देखो ऐसा क्यों, देखो स्पेसिफिक मान लेते हैं मैंने किसी भी चीज को गर्म कर रहा हूं, गर्म कर रहा हूं, ठीक है ना, हीट दे रहा हूं, हीट दे रहा हूं, तो उस, तो मान लेते हैं कि दोनों को मैं इक्वल अमाउंट ऑफ हीट दे रहा हूं, तो वाटर क्या कर रहा है, अपने अंदर एनर्जी को क्या कर रहा है, कैप्चर करके रख रहा हुआ है। तो जो सब्सटेंस एनर्जी को जितना अंदर कैप्चर करके रखेगा बिना अपना टेम्परेचर रेज किए, उसकी स्पेसिफिक हीट ज़्यादा होगी। वैसे सब्सटेंस जिसको मैं एनर्जी दे रहा हूं लेकिन फटाक से अपना वो उस, उस एनर्जी को, हीट एनर्जी को अपने आप अपने अंदर कैप्चर करके नहीं रख पा रहा है, और कैप्चर करके नहीं रख पा रहा है, इसी वजह से उसका टेम्परेचर बढ़ जा रहा है और इसी वजह से उसकी स्पेसिफिक हीट क्या हो जाती है, कम हो जाती है। इसका मतलब क्या है, वाटर जो है अपने अंदर हीट को बहुत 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 ज़्यादा हीट अपने अंदर कैप्चर करके रख सकता है बिना टेम्परेचर अपना रेज किए, इसी वजह से इसकी स्पेसिफिक हीट ज़्यादा है सैंड के तुलना में, इसीलिए सैंड जल्दी गर्म हो जाएगा, वाटर नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which enzyme is responsible to digest milk protein in stomach, ठीक है ना, पेट में दूध प्रोटीन को पचाने के लिए कौन सा एंजाइम जिम्मेदार है, लैक्टोस, रेनिन, पेप्सिन या एरेप्सिन। देखिए ये एक फेनोमेना आपने देखा ही होगा, पहले एक बार एक एग्जांपल मैं लूँ, इससे पहले बता, अच्छा देखते हैं इसको क्या बोल रहा है, मिल्क प्रोटीन। देखिए मिल्क प्रोटीन क्या है, तो मिल्क के अंदर प्रोटीन है, ठीक है ना। तो आप सीधे मिल्क को पीजिए या मिल्क से रिलेटेड किसी चीज़ को, चाहिए पनीर आपने खा लिया तो उसमें मिल्क प्रोटीन है। अब जैसे मैंने मिल्क प्रोटीन कुछ भी खाया, पेट के अंदर गया स्टमक के पास, तो स्टमक क्या करेगा, इसको तोड़ के रख देगा, ठीक है ना। स्टमक में इसको क्या करेगा, तोड़ के रख देगा। तो यहाँ पे क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा, ठीक है ना, मिल्क प्रोटीन का। अब जब ये टूटेगा तो क्या किसमें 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 कन्वर्ट होगा, ये कैसीन प्लस लैक्टोस में, ठीक है ना। लैक्टोस क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। कैसीन क्या है, प्रोटीन है। तो इसने क्या किया, दूध को तोड़ दिया, दूध को तोड़ दिया किसमें, कैसीन प्लस लैक्टोस में। अब देखो दूध का कलर व्हाइट होता है, क्यों? क्योंकि उसके अंदर पाई जाती है खास प्रोटीन जिसको बोलते हैं कैसीन प्रोटीन, और इसी की वजह से दूध का कलर क्या हो जाता है, व्हाइट होता है, ठीक है ना। गाय का दूध कैसा देखते होंगे आप, पीला कलर का देखते हैं, क्यों? क्योंकि उसमें भी एक खास तरह के प्रोटीन पाई जाती है, इसको बोलते हैं कैरोटीन। क्या बोलते हैं इसको, कैरोटीन एक नाम की प्रोटीन पाई जाती है, कैरोटीन, ठीक है ना, कैरोटीन किसमें, काउ मिल्क में, जिसकी वजह से उसका दूध क्या होता है, येलो हो जाता है, ठीक है ना, पीला होता है। इस बात को भी याद रखिएगा, येलो, ठीक है। अब इसने इसको तोड़ के रख दिया, ठीक है ना। तो ये भाई इस मिल्क प्रोटीन को तोड़ कौन रहा है, एक खास तरह का एंजाइम है जिसको हम बोलते हैं क्या, रेनिन। तो रेनिन भाई साहब क्या करता है, इसको तोड़ के रख देता है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, यही तोड़ता है इसको, मिल्क प्रोटीन को। अब देखो होता क्या, बच्चे जो होते हैं, छोटे बच्चे, उनके उनमें देखा होगा अक्सर कि वो दो काम खूब करते हैं, एक तो सोते ही बहुत हैं और दूध बहुत पीते हैं, ठीक है ना। तो दूध पी रहा है, मान लेते हैं बच्चा बहुत पी रहा, पीते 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 क्या हुआ, स्टमक में जा रहा है। अब स्टमक में जा रहा है तो ये रहा स्टमक। अब स्टमक में बेचारा क्या होगा, दूध, अब भैया इसके पास जितनी पास इसकी क्षमता होगी दूध को रखने की तब उतना रखेगा, उसको डाइजेस्ट करेगा, नहीं रख पाएगा तो फिर तो क्या करेगा, वापस भेज देगा। तो दूध बच्चे ने ज़्यादा पी लिया तो वो क्या कर देता है, कुछ समय के बाद देखेंगे उल्टी कर देगा वो। तो जब बच्चा दूध उल्टी करता है तो देखते होंगे क्या कि दूध की तरह नहीं रहता है वो, वो एकदम देख जमा हुआ रहेगा, लगेगा जैसे दही की तरह वो रहता है दूध। वो उल्टी करता है तो देखेंगे वो दही की तरह उसको उल्टी करते हुए देखेंगे, दही की तरह। तो दही की तरह ऐसा क्यों गया, दही की तरह उल्टी कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि उसके अंदर के प्रोटीन को रेनिन ने तोड़ के रख दिया है। जब भी रेनिन तोड़ेगा मिल्क प्रोटीन को तो दूध दही की तरह कन्वर्ट हो जाता है। इसीलिए बच्चे जब भी उल्टी करते हैं दूध तो दही की तरह उल्टी करते हैं, ठीक है। दही की तरह उल्टी करने का मतलब है कि रेनिन अपना काम कर दिया है। चलिए, which is the fundamental quantity, ठीक है ना, कौन सी राशि मूलभूत है, मूलभूत राशि कौन सी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर देखिए, force, work, pressure and time.
ठीक है। तो फंडामेंटल यूनिट की बारे में बात करूं तो टोटल सात फंडामेंटल यूनिट होती है, ठीक है ना, सात फंडामेंटल यूनिट। सबको मैं एक बार देख लेता हूं, ठीक है ना। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है टाइम, ठीक है, ठीक है ना, आंसर टाइम। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि फटाक से सर आंसर बता दीजिए, ठीक है ना, तो आंसर तो पता चल जाएगा, लेकिन उसके पीछे बहुत सारे फैक्ट भी आपको जानना जरूरी है, ठीक है। चलिए, सात तरह की फंडामेंटल यूनिट होती है, कौन कौन सी? तो एक तरफ मैं लिखता हूं क्वांटिटी, फंडामेंटल क्वांटिटी, और एक तरफ लिखूंगा उसकी यूनिट, ठीक है ना। सात टोटल होती है, कौन कौन सी? एक होता है कौन? लेंथ, लेंथ ब्रेथ सब इसी में आ जाएगा। एक होगा मास, ठीक, दूसरा होगा आपका टाइम, फिर टेम्परेचर, करंट, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है ना, electric current, amount of substance, amount of substance, ठीक है ना, और एक हो जाएगा आपका इंटेंसिटी ऑफ लाइट, ठीक है ना, यहीं लिख देता हूं, इंटेंसिटी ऑफ लाइट। ये क्या है? क्वांटिटी है, फिजिकल क्वांटिटी। तो सबकी जो भी फिजिकल क्वांटिटी उनकी कुछ ना कुछ यूनिट होती है। तो लेंथ को किसमें हम मेजरमेंट करते हैं? मीटर में, ठीक है ना। मास को किसमें? केजी में, ठीक है ना। टाइम को सेकेंड में, टेम्परेचर को केल्विन में, इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में, ठीक है, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल में, ठीक है ना, मोल, और इंटेंसिटी ऑफ लाइट को कंडेला में। अब देखो यही सात फंडामेंटल यूनिट होती है। तो यहाँ पे पूछा गया था फंडामेंटल क्वांटिटी, तो देखिए यहाँ पे टाइम है, टाइम क्या है? एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, ठीक है। फोर्स नहीं है, वर्क नहीं है, प्रेशर नहीं है। ये किस तरह की क्वांटिटी है? इसको हम बोलते हैं डेरिव, डेरिवेट क्वांटिटी। इसका मतलब क्या हुआ कि ये ऐसी क्वांटिटी है जिनको हम डेराइव कर सकते हैं। इन फंडामेंटल यूनिट की मदद से ही हम फोर्स, वर्क, प्रेशर, इन सब की क्वांटिटी को, इसकी यूनिट को हम क्या कर सकते हैं? डेराइव कर सकते हैं। तो यही बस सात हैं, बाकी सब डेरिवेबल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following hormone can play a significant role in osteoporosis? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन ऑस्टियोपोरोसिस में मह-, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? ऑप्शन देखिए, प्रोजेस्ट्रॉन और एल्डोस्टेरोन, फिर estrogen and parathyroid hormone, parathyroid hormone plus prolactin, एडलोस और कौन सा है, एल्डोस्टेरोन और प्रोलैक्टिन हार्मोन, ठीक है। ऑस्टियोपोरोसिस, इसका मतलब क्या होता है पहले तो ये समझिए। ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या होता है? देखिए ऑस्टियो का मतलब होता है क्या? ऑस्टियो का मतलब क्या होता है? ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियो का मतलब होता है हड्डी, बोन। और पोरोसिस का मतलब क्या होता है? पोर। पोर मतलब छिद्र। तो जब आपकी हड्डी में, मतलब आपकी नहीं यार, मतलब किसी की हड्डी में छेद हो जाता है, ठीक है ना, छिद्र हो जाता है, छोटे छोटे पोर हो जाते हैं, तो हड्डी मत, इसका मतलब क्या हो कि हड्डी कमजोर हो गई है, ठीक है ना। हड्डी कमजोर होना, इसी को बोलते हैं हड्डी कमजोर होना। इसी को हम बोल देते हैं कि भैया उसकी हड्डी में छेद हो गया, तो इसी को हम बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। तो ऐसा होता क्यों है आखिर हड्डी में? देखिए इसका, इसके फेनोमेना को हम बहुत, बहुत ही अच्छे से समझते हैं। मान लेते हैं ये रही हमारी हड्डी, ठीक है, ये रही हमारी हड्डी।
ठीक है, ये रही हमारी ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स ये क्या है, ब्लड वेसल्स, ठीक है ना, ब्लड वेसल्स। ये हो गई हमारी हड्डी, ये हो गई बोन। अब देखिए हमारे, हमने क्या किया, ये ऑस्टियोपोरोसिस कुछ भी हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, इसके पीछे एक ही काम है, वो है कैल्शियम। सारा खेल कैल्शियम का होता है। बॉडी में कैल्शियम लेवल जहां अनबैलेंस में हुआ तो ये भैया प्रॉब्लम आ जाएगी। अब मान के लिए, मान के चलते हैं कि बॉडी में कैल्शियम लेवल को मेंटेन करने के लिए मैंने कुछ भी खाया, ठीक है ना, तो कैल्शियम मेरे बॉडी में आ गया, तो कैल्शियम घूम फिर के कहाँ पहुंच गया, हमारे ब्लड में। तो ब्लड में, ब्लड वेसल्स में क्या है, यहाँ पे ब्लड है, तो ब्लड वेसल में पहुंच गया कौन, कैल्शियम। तो कैल्शियम भाई यहाँ पे पहुंच गया। अब देखो कैल्शियम को पहुंचना पड़ेगा हड्डी के पास, क्योंकि जो हड्डी है हमारी बोन है उसको कैल्शियम की जरूरत है। अगर कैल्शियम नहीं मिलेगा तो ये हड्डी हमारी क्या हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो कुछ खास तरह के हार्मोन्स होते हैं खुश, जो क्या करते हैं, कैल्शियम को ब्लड से बोन में ले जाते हैं। जैसे एक हार्मोन है जिसको हम बोलते हैं पीटीएच, पैराथायराइड हार्मोन। ये कहां से निकलता है, पैराथायराइड ग्लैंड से, ठीक है ना, जो हमारे गले के पास रहती है, ठीक है। तो पैराथायराइड हार्मोन क्या करता है, ब्लड से, सॉरी ब्लड से, ये बोन से क्या करता है, बोन से ब्लड की तरफ क्या ले जाता है, कैल्शियम को। मान लेते हैं कि बोन में कैल्शियम की, मान लेते हैं बोन है उसमें कैल्शियम की मात्रा बहुत ज्यादा हो गई, तो ये क्या करेगा, उसका उठ, कैल्शियम उठाएगा बोन का, उठा के किसमें डाल देगा, किसमें डाल देगा, ब्लड में, ताकि कैल्शियम लेवल हमारा ब्लड में भी मेंटेन रहे। एक और हार्मोन है, ठीक है ना, जिसको हम बोलते हैं क्या, कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन ये कहां से निकलता है, ये हमारे थायराइड ग्लैंड से, ये रही गली में है, यहीं से निकलता है ये। ये क्या करता है, ये भाई साहब क्या करता है, अगर मान लेते हैं कि ब्लड में कैल्शियम लेवल बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है ना, ब्लड में, तो ये क्या करेगा, ब्लड से उठाएगा कैल्शियम और कहां पहुंचा देगा, बोन में पहुंचा देगा। इससे हमारी बोन के पास कैल्शियम आ जाएगा और हमारी हड्डी क्या हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी। और कुछ हार्मोन है जैसे कि एस्ट्रोजन, ये भी यही सेम काम करता है, और टेस्टोस्टेरोन, ये भी भाई साहब क्या करता है, कैल्शियम लेवल ब्लड से बोन में क्या करता है, कैल्शियम लेवल को क्या करता है, भेजता है। अब मान लेते देखो पीटीएच क्या कर रहा है, बोन से ब्लड में क्या कर रहा है, कैल्शियम को डाल रहा है। मान लेते कि पीटीएच पैराथायराइड हार्मोन बहुत ज्यादा सिक्रेट हो गया, हाइपर सिक्रेशन हो गया। हाइपर सिक्रेशन का मतलब बहुत ज्यादा सिक्रेट हुआ, तो अब जब ये ज्यादा सिक्रेट होगा तो अब कैल्शियम जो होगा बोन से ब्लड की तरफ भी क्या होगा, ज्यादा ही पहुंचेगी। इसका काम क्या है, बोन से कैल्शियम को ब्लड में ले जाना। हाइपर सिक्रेशन होगा किसका, पीटीएच का, तो पीटीएच का होगा तो कैल्शियम जो होगा बोन से ब्लड की तरफ क्या होगा, बहुत ज्यादा जाने लगेगा, तो बहुत ज्यादा, तो यहां से क्या होगा कि कैल्शियम जब जैसे पीटीएच ज्यादा हो गया तो कैल्शियम यहां से क्या होगा, इसके तरफ बोन के तरफ, सॉरी बोन से ब्लड के तरफ ज्यादा जाने लगेगा।
तो ज़्यादा जाने लगेगा तो इससे क्या होगा कि बोन जो होगी धीरे धीरे कैल्शियम लेवल क्या होगा, कैल्शियम लेवल बोन में कम हो जाएगा। कैल्शियम लेवल कम होगा तो धीरे धीरे हड्डी में क्या होने लगेंगे, पोर होने लगेंगे। और जब धीरे धीरे हड्डी में पोर होने लगेंगे, छेद होने लगेंगे, हड्डी हमारी कमजोर हो जाएगी और इसी को तो हम बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। तो पीटीएच अगर ज्यादा रिलीज होगा तो समस्या आ जाएगी, ठीक। ये बात तो समझ में आ गई कि भैया पीटीएच का हाइपर सिक्रेशन होगा तो होगा। अब यहां पे देखिए, यहां पे भी क्या होता है कि मान लेते हैं कि कैल्शियम लेवल कैल्सिटोनिन कम सिक्रेट हो, तो कम सिक्रेट होगा तो कम सिक्रेट होगा तो क्या होगा कि ब्लड से बोन के तरफ, हाँ ब्लड से बोन के तरफ कैल्शियम क्या होगा, कम जाएगा। जब कम जाएगा तो ऑब्वियसली बोन हमारी क्या हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, ठीक है ना। तो चाहे वो कैल्सिटोनिन हो या एस्ट्रोजन हो या टेस्टोस्टेरोन, अगर कम ये रिलीज होंगे तो भी हमारी हड्डी क्या हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी। इसी को तो ऑस्टियोपोरोसिस हम बोल रहे हैं। तो कौन-कौन से हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के लिए, कौन-कौन से हो गए, पीटीएच हो गया, कैल्सिटोनिन हो गया, एस्ट्रोजन हो गया और टेस्टोस्टेरोन हो गया। देख लेते हैं भाई यहाँ पे कौन-कौन से हैं। तो प्रोजेस्टेरोन ये तो होगा ही, ये होगा, एल्डोस्टेरोन ये नहीं होगा, एस्ट्रोजन होगा, ठीक है, पैराथायराइड हार्मोन ये भी होगा, तो ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा राइट आंसर हमारा, ठीक है। देखो अक्सर क्या होता है फीमेल में जब मोनोपोज होता है, मोनोपोज का मतलब होता है कि मेंस्ट्रुएशन साइकिल में रुकावट, ठीक है ना। मोनोपोज होता है जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होता है, जो पीरियड्स आते हैं वो आना बंद हो जाते हैं, उसको मोनोपोज होते हैं। तो जब ये होता है लगभग, अ, पचास से पचास से पचपन साल की उम्र में फीमेल में ये होने लगता है, मोनोपोज आने लगता है। तो जब ये होता है तो एक खास तरह का हार्मोन होता है जिसको बोलते हैं एस्ट्रोजन, जो फीमेल सेक्स हार्मोन होता है, यही वाला, ठीक है ना, ये बॉडी से रिलीज होना कम हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है कि कैल्शियम लेवल बोन में कम होने लगेगा और फीमेल की हड्डियां कमजोर हो जाती है। अगर वो गिर गई, भगव-, भगवान ने करे गिर जाए, ठीक है, गिर गई तो हड्डी टूट जाएगी, तो टूटेगी तो जल्दी जुड़ेगी नहीं, क्यों, एस्ट्रोजन कम है। लेकिन लड़कों की हड्डियां फीमेल की तुलना में ज़्यादा स्ट्रांग होती है, क्यों कि फीमेल, फीमेल जो मेल होता है उसमें टेस्टोस्टेरोन तो उनको निकलते रहता है, पचहत्तर साल तक रिलीज हो रहा है, तो उनको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ये बात समझ में आई। तो यहाँ पे एस्ट्रोजन और पीटीएच होगा इसका राइट आंसर। चलो, olfactory receptor aid in dash perception, ठीक है ना, ये जो है कौन सा ऑलफैक्टरी रिसेप्टर क्या कर रहा है, किसको, अ, परसेप्शन कर रहा है, अच्छा किसको ये क्या करता है, डिटेक्ट करता है, स्मेल को, टेस्ट को, साउंड को या टच को, ठीक है ना, ठीक है ना, कौन सा ऑलफैक्टरी रिसेप्टर किसको ये डिटेक्ट करता है। अब देखिए ऑलफैक्टरी रिसेप्टर बेसिकली होता कहाँ है, ये होता है हमारे नेजल कैविटी में, ठीक है ना, ये नेजल कैविटी देख रहे हो, यहाँ अंदर में ये, ठीक है ना, अंदर की तरफ रहता है ऑलफैक्टरी रिसेप्टर। ये बेसिकली क्या करता है, मान लेते हैं किसी भी चीज़ को आपने देखा, ठीक है ना, घर में बन रहा है कुछ अच्छ-, बहुत अच्छा खाना बना तो स्मेल आएगी, ठीक है ना, मतलब सुगंध आएगी। तो सुगंध आई तो जैसे आपने सुगंध लिया, जैसे नाक के अंदर वो सुगंध गई ठीक है। तो नाक के अंदर ही ऑलफैक्टरी रिसेप्टर रहते हैं। ये क्या करेंगे, उस इस जो सुगंध है उसको कैच कर लेंगे, ठीक है ना, रिसेप्टर के तौर पे ये कैच कर लेंगे और ये इसको मैसेज के थ्रू ब्रेन में पहुंचा देंगे। अब ब्रेन में कहां पे, थैलेमस के पास। अब थैलेमस क्या करता है, बेसिकली थैलेमस से क्या करता है, टेस्ट को डिटेक्ट करता है। इसको पता चल गया भैया ये टेस्ट है, फिर वापस जाएगा कहाँ पे, आपके नाक के पास, मतलब कि थैलेमस के थ्रू आपको पता चलेगा भैया ये किस चीज़ का टेस्ट है, ठीक है। तो ये होता है ऑलफैक्टरी क्या रिसेप्टर है, ये पहुंचेगा थैलेमस के पास, तब आप उस टेस्ट को डिटेक्ट कर पाएंगे। तो बेसिकली ऑलफैक्टरी किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, टेस्ट के लिए, सॉरी टेस्ट नहीं, स्मेल के लिए, ठीक है ना, स्मेल के लिए। किसी भी चीज़ को आप सूंघ रहे हैं तो उसके लिए ऑलफैक्टरी रिसेप्टर काम करते हैं हमारे नेजल कैविटी में, ठीक है। मान लेते हैं कभी कभी थैलेमस काम आदमी का काम करना बंद कर दिया तो स्मेल जो भी आएगा तो वो ब्रेन तक तो मैसेज पहुंच जाएगा, लेकिन ब्रेन काम ही नहीं कर रहा, थैलेमस काम ही नहीं कर रहा है, तो आपको कोई भी चीज़ की सुगंध ही नहीं आएगी, ठीक है ना। तो थैलेमस भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है हमारे ब्रेन का। Two bones can be connected to each other by, by another connection tissue, another connective tissue that is called. अच्छा, दो हड्डियां को एक दूसरे, एक दूसरे से संयोजी ऊतक द्वारा जोड़ा जा सकता है जिसे कहा जाता है, ठीक है। दो बॉन्स हैं, इसको जोड़ा जा रहा है एक कनेक्टिव टिश्यू के तहत। उस कनेक्टिव टिश्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, लिगामेंट, कार्टिलेज, मैट्रिक्स या मसल्स। तो दो हड्डियां हो गई ये आपकी, ये रही एक हड्डी। अच्छा कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा। तो ये हो गई आपकी एक हड्डी, ठीक, ये हो गई आपकी दूसरी हड्डी, ठीक है। तो दोनों हड्डियां देखिए, दो हड्डियों को आपस में जोड़ने के लिए एक खास तरह का टिश्यू होता है जिसको हम बोलते हैं लिगामेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लिगामेंट। तो ये भाई साहब इस तरह से जुड़ा हुआ रहता है इससे, ठीक है, इस तरह से ये जुड़ा हुआ रहता है। तो दोनों हड्डियों के बीच में ये पाया जाता है और ये इस तरह से जुड़ा हुआ रहता है, इसी को हम बोलते हैं लिगामेंट, ठीक है ना। याद कैसे किया जाए, बी एल बी, ठीक है ना, बॉन लिगामेंट बॉन। तो लिगामेंट के जरिए दोनों हड्डियां जुड़ी रहती हैं, इसी तरह का जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। अब बहुत सब देखोगे, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लहरिया कट मारते हैं, ठीक है ना, बाइक चलाते हैं लहरिया कट, कभी कभी गिर जाते हैं, ठीक है ना, तो हाथ पैर टूटते ही उनके। तो जब हाथ हाथ पैर उनके टूटते हैं तो हड्डी टूटेगी तो हड्डी को तो डॉक्टर जोड़ देता है, लेकिन उसके साथ साथ उनका लिगामेंट भी टूट जाता है, ठीक है ना, लिगामेंट भी टूट जाता है और डॉक्टर फिर इसको भी ऑपरेशन करके लिगामेंट को क्या करता है, जोड़ देता है। लिगामेंट अगर नहीं जुड़ेगा तो फिर चल ही नहीं पाएंगे, ठीक है ना, दिक्कत हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या बोला, guard cell are involve in the process of, ठीक है ना, गार्ड सेल, यहाँ पे गार्ड सेल होगा, ठीक है ना, गार्ड सेल ही लिख लीजिएगा, गार्ड कोशिकाएं। Guard cell are involve in the process of, guard cell कोशिकाएं किस प्रक्रिया में शामिल होती हैं, भोजन का परिवहन, उष्णकटिबंधीय गतियां, परिसंचरण, वाष्पोत्सर्जन, ठीक है।
किस चीज में। अब देखिए गार्ड सेल बेसिकली कहाँ पाई जाती है, देखिए ये हमारा लिप्स है, ठीक है, ये हमारा हो गया, मान लेते हैं कि पत्ती एक, ठीक है, तो पत्तियों के अंदर बहुत सारे पाए जाते हैं स्टोमेटा, ठीक है ना, बहुत सारे पाए जाते हैं स्टोमेटा, ठीक है ना। मान लेते हैं कोई एक छोटा सा स्टोमेटा, इसकी मैं पिक्चर बना रहा हूँ, ये रहा स्टोमेटा। तो स्टोमेटा का पिक्चर आप देखेंगे इस तरह का रहता है, ठीक है, ये हो गया आपका स्टोमेटा, ठीक है, स्टोमेटा। अब स्टोमेटा क्या होता है, स्टोमेटा बेसिकली इसको बोला जाता है क्या, lungs of the plant. Lungs of the plant क्यों बोलते हैं, क्योंकि सारा खेल इसी के थ्रू होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस इसी के थ्रू होता है, ठीक है ना, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है ना, वाष्पोत्सर्जन इसी के थ्रू होता है। अब देखो ये जो, अब ये दोनों, ये अच्छा कलर चेंज करूँगा तब ज्यादा समझ में आएगा। ये दोनों देखिए, ये जो है जिसको हम बोल रहे हैं, ये एक, एक तरफ इधर और एक तरफ इधर, दोनों तरफ से इसको गार्ड करते हैं, ठीक है ना, दोनों तरफ से इनको गार्ड करते हैं। तो गार्ड करने का मतलब क्या हो गया, गार्ड करने का मतलब क्या हो गया, इसको गार्ड करते हैं। अरे यार चलो हटाओ, ठीक है ना, इतना ठीक है। तो ये जो गार्ड कर रहे हैं इसी को हम क्या बोलते हैं, गार्ड सेल बोलते हैं, ठीक है ना, गार्ड सेल। तो गार्ड सेल बेसिकली कहाँ पाई जाती हैं, हमारे स्टोमेटा में पाई जाती हैं। और इसका काम क्या होता है, ट्रांसपिटेशन का। ट्रांसपिटेशन मतलब लॉस ऑफ वाटर, वाटर को लॉस करते हैं। जैसे कि यहाँ पे जैसे ही रूट के थ्रू यहाँ पे पानी पहुँचता है तो ये गार्ड सेल क्या हो जाते हैं, खुल जाते हैं। क्या करते हैं, खुल जाते हैं, क्योंकि इनके ऊपर एक टर्जिड प्रेशर लगता है। जैसे टर्जिड प्रेशर लगेगा ये खुल जाएँगे, पानी का सन ऊपर में है, सन की लाइट पड़ी, ठीक है ना, वो पानी वहाँ से उसको वाष्प, वो क्या वाष्प की फॉर्म में वो बाहर चला जाता है। इसी को हम वाष्पोत्सर्जन करते हैं। जैसे ही पानी का लॉस होता है फिर गार्ड सेल अपने आप में क्लोज हो जाती है, क्योंकि उसके ऊपर कोई टर्जिड प्रेशर नहीं लग रहा है। तो बेसिकली किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, ट्रांसपिटेशन के लिए, ठीक है ना, वाष्पोत्सर्जन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है ना, गार्ड सेल, ठीक है, पढ़ा क्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हम्म, the full form of ATP is, ATP, ATP को क्या बोलते हैं हम लोग, एटीपी का पूर्ण, अ, फुल, फुल फॉर्म क्या है। एटीपी को अब हम जानते हैं जैसे क्या, एटीपी को हम जानते हैं, इसको बोलते हैं क्या, करेंसी ऑफ एनर्जी, ठीक है ना, करेंसी ऑफ एनर्जी के न, के थॉम, ए, के, ठीक है, एटीपी को हम जानते हैं, ठीक है ना, करेंसी ऑफ एनर्जी को, के तौर पे इसको हम जानते हैं। बेसिकली एटीपी क्या है, एटीपी एक तरह की क्या है, एनर्जी है, ठीक है ना। कोई भी हम बॉडी में काम करते हैं, बेसिकली ग्लूकोज, जैसे कि ग्लूकोज कभी भी अगर टूटता है तो ग्लूकोज जब भी टूटेगा तो एक एनर्जी हमको मिलती है, तो वो एटीपी के फॉर्म में ही मिलती है, और इस एनर्जी का फिर हम लोग काम करते हैं। जैसे मैं यहाँ बोलने में काम कर रहा हूँ, आप सुनने में काम कर रहे हैं, सुनने तो हर चीज़ में आप काम, जो भी काम कर रहे हैं उसमें ATP as a energy body में काम कर रही है। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसको बोलते हैं एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। क्या बोलते हैं, एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। देखिए एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट कहाँ पे है, एडेनोसाइन ये रहा, एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी।
ठीक है, एक ग्लूकोज कंप्लीटली अगर बर्न होता है तो कितनी एटीपी निकालता है? टोटल 38 एटीपी रिलीज करता है, ठीक है ना, जिसमें से 36 एटीपी जो होती हैं वो बनती हैं हमारी माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है, और 2 एटीपी जो बनती हैं वो बनती हैं हमारे साइटोप्लाज्म में, ठीक है ना, इस बात को भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। Cell wall of bacteria is, is made of from, ठीक है ना, कोशिका की, बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति डैश से बनी होती है, सेलुलोज, काइटिन, पेप्टिडोलाइक, <coughs> पेप्टिडोग्लाइकोन या lipid. Cell wall of bacteria, ठीक है, तो बैक्टीरिया की बात करूं तो बैक्टीरिया का जो सेल वॉल होता है, सेल वॉल का मतलब क्या होता है? सबसे आउटर मोस्ट, सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है, ठीक है ना। जो सेल होता है, सेल की जो सबसे आउटर मोस्ट जो आपकी जो मेम्ब्रेन होती है, इसी को हम बोलते हैं सेल वॉल। किसमें? प्लांट में, ठीक है ना, प्लांट सेल में अगर ये है, अब मान लेते हैं एनिमल सेल है, तो एनिमल सेल में जो सबसे बाहरी जो आवरण होगा, जब बाहरी मेम्ब्रेन होगी, उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है ना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन इसको हम लोग बोलते हैं। अब मुझे ये बताइए, क्या प्लांट एनिमल सेल में आपको सेल वॉल नजर आएगा? बिल्कुल नहीं, एनिमल सेल में आपको सेल वॉल नजर नहीं आता है, ठीक है ना। तो सेल वॉल कहाँ पाया जाता है? प्लांट सेल में पाया जाता है, सबसे आउटर मोस्ट पे, ठीक है। तो अब देखिए क्या पूछा है बैक्टीरिया के बारे में, तो बैक्टीरिया की देखो बैक्टीरिया के बारे में पूछा है, तो बैक्टीरिया का जो सेल वॉल होता है बेसिकली किससे बना रहता है? ये बना रहता है किसको? पेप्टिडोग्लाइकोजन से। अरे यार क्या बोलते हैं इसको? पेप्टिडोग्लाइकेन, इससे बना होता है। तो पेप्टिडोग्लाइकेन से बना होता है बैक्टीरिया का सेल वॉल। अच्छा ये मुझे बताइए, तो प्लांट सेल जो होता है, प्लांट सेल इसका बताइए तो किससे बना रहता है? इसका बना रहता है सेलुलोज से, ठीक है, सेल वॉल। और फंगस का मुझे बताइए तो फंगी का किससे बना रहता है? इसका बना रहता है काइटिन से सेल वॉल, ठीक है। चलिए बढ़ाएँगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Unit of universal gravitational constant G is, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना, ठीक है ना। Universal constant, universal gravitational constant G जो है उसका यूनिट क्या होगा? देखिए यूनिट और डायमेंशन से एक सवाल आप एग्जाम में RRB में देख रहा है, पिछले साल से देख रहे, देखा जा रहा है कि यूनिट और यूनिट से डायमेंशन से तो कम ही पूछता है, यूनिट से बहुत क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। तो यूनिट और डायमेंशन को आपको याद करने की जरूरत ही नहीं, किसी का भी यूनिट और डायमेंशन याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। वो आपको अगर फॉर्मूला पता है तो आप उसको निकाल सकते हैं। अब किसके बारे में बात कर रहा है? यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के बारे में। तो अब मुझे बताइए कि ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू कितनी होती है? जी एम वन एम टू दो अलग अलग बॉडी हैं अपॉन आर स्क्वायर, दोनों के बीच का, जैसे कि एम वन ये एक बॉडी है, ये दूसरी बॉडी है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आर है, तो फॉर्मूला ये लगाते हैं हम लोग G M one M two upon R square, जहाँ पे जी का, जी क्या होता है, ये होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, मतलब कि आप चाहिए अर्थ पे जाइए या मून पे जाइए, मंगल पे जाइए, जी की वैल्यू कांस्टेंट रहती है, ठीक है ना। अब देखो जी का हमको यूनिट निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं, तो जी को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एफ आर को इधर मैं भेज देता हूँ, half F R square upon M one into M two, ये लिख सकता हूँ। फोर्स की यूनिट कितनी होती है, न्यूटन, आर की रेडियस को किससे निकल सकते हैं, मीटर से, तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। एम वन एम टू क्या है, मास है, मास को कैसे निकल, अ, कै-, किससे, केजी से, तो एक केजी है, एक केजी है, तो कितना हो जाएगा, केजी स्क्वायर। तो यूनिट क्या हो जाएगी इसकी, newton metre square upon KG square, तो newton metre square upon KG square कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही तो है, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। बढ़े आगे, समझ में आ रहा है चीज़ों, चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। देखिए कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और या कोई ऐसा क्वेश्चन हो जिसने आपको उलझा दिया हो, ठीक है ना, तो आप चाहते हैं कि उसको मैं डिस्कस करूँ, ठीक है ना, किस नेक्स्ट सेशन में, तो आप वो क्वेश्चन भी मुझे भेज सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, Which of the following phenomena of light are involved in the formation of rainbow, ठीक है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। प्रकाश की निम्नलिखित में से कौन सी घटनाएँ इंद्रधनुष को निर्माण में, इंद्रधनुष के निर्माण में शामिल होती हैं, ठीक है ना। Refraction, reflection and dispersion, refraction, dispersion और dispersion and total inter, internal, internal refraction, ठीक है, refraction, dispersion and total, total internal refraction, dispersion, scattering of light और टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन। तो जब एक रेनबो बनता है, इंद्रधनुष बनता है, तो कौन-कौन सी फेनोमेना यहाँ पे शामिल होती हैं, ठीक है। अब इसको हम लोग देखते हैं कहाँ पे बना है इसको, चलो यहाँ देखते हैं। ये रहा, कलर चेंज कर लेते हैं, ज़्यादा सही रहेगा, चलो इसी को लेते हैं। ये रहा, मान लेते हैं कि एयर, अ, कौन सा पार्टिकल है, ये वाटर पार्टिकल है, ठीक है ना। और जब बारिश होती है, बारिश के समय ही आप रेनबो देखते हैं, ऐसे नहीं कि कभी भी बारिश रेनबो आपको देखना पड़ जाएगा, ठीक है ना। जब बारिश होती है तभी आप देखते हैं। तो रेनबो में क्या है, ए, मतलब कि वायुमंडल में क्या है, एयर पा-, ए, वाटर पार्टिकल है, ठीक है ना, air particle, water particle, water particle समझ लो। अब देखो क्या होता है कि सनलाइट है, मान लेते हैं कि ये सन है, ये सन की लाइट यहाँ पे आई, किसके पास, इस वाटर पार्टिकल के पास। तो वाटर है तो बाहर में देखिए क्या है, बाहर में एयर है, ठीक है ना, और अंदर में क्या है, अंदर में वाटर है।
पानी है। जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो क्या होता है, लाइट थोड़ी सी मुड़ जाती है और इसी फिनोमेना क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्शन बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, एक रिफ्रैक्शन होगा, ठीक है ना, रिफ्रैक्शन होगा। तो ये हो गया रिफ्रैक्शन, ठीक, एक रिफ्रैक्शन होगा यहाँ पे। साथ साथ रिफ्रैक्शन तो होगा ही, इसके साथ साथ यहाँ पे डिस्पर्सन ऑफ लाइट भी होगा। डिस्पर्सन ऑफ लाइट का मतलब क्या हुआ कि लाइट सात अलग अलग कलरों में बदल जाती है। जो सात, जो लाइट होती है उसके जो सात कलर होते हैं उस सात कलर में ये डिवाइडेड हो जाएगी। तो मान लेते हैं कि सात कलर में डिवाइडेड हो गई, ठीक है, ठीक है ना, एक कलर ये हो गया, मतलब कि ये सात कलर में ऐसे है, ये सात है, सात ही समझ लेते हैं, ठीक है, जिसमें से ऊपर में मान लेता हूं कि ये वायलेट है, नीचे में रेड है। अब यहाँ पे देखो क्या होगा, एक और फिनोमेना होगा, यहाँ पे होगा total internal reflection. Total internal reflection का मतलब क्या होगा कि जैसे लाइट यहाँ पे आई वापस आएगी ऐसे, ठीक है ना, तो वापस यहाँ पे आई और फिर ये लाइट यहाँ पे ऐसे आई, ठीक है, टोटल। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हुआ एक रिफ्रैक्शन हुआ, ठीक है ना, और क्या हुआ यहाँ पे डिस्पर्सन हुआ, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हुआ, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ। दो फिनोमेना हो चुकी हैं, अभी भी लाइट अंदर में है, अब बाहर निकलेगी, तो बाहर से जब अंदर में क्या है वाटर, बाहर में है क्या है एयर, फिर क्या हो गया, एक मीडियम डेंसर है और एक रेयर मीडियम है, तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जब भी लाइट जाएगी तो क्या होगा, फिर से क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा, अपवर्तन होगा। तो यहाँ पे फिर से अपवर्तन होगा, तो यहाँ पे लाइट थोड़ी सी मुड़ जाएगी, तो लाइट ऐसे आएगी और लाइट फिर ऐसे आएगी। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में आपको रेड और नीचे में वायलेट, तो सात कलरों में यहाँ पे ऐसे नजर आएगा, सात कलर, सबसे ऊपर में आपको रेड नजर आएगा उस रेनबो में, और सबसे नीचे में वायलेट नजर आएगा। तो यहाँ पे भी एक रिफ्रैक्शन हो गया, तो एक रिफ्रैक्शन यहाँ पे, एक रिफ्रैक्शन यहाँ पे, यहाँ पे हुआ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यहाँ पे हो गया डिस्पर्सन। चार चीजें हुई, मतलब कि दो बार हुआ है रिफ्रैक्शन। कितने बार हुआ है, दो बार, एक बार अंदर जाते समय और एक बाहर जाते समय। टी आई आर हुआ, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ है, ठीक है ना, यहाँ पे एक बार, ठीक है ना, और डिस्पर्सन हुआ है कितने बार, एक बार, लाइट यहाँ से गई यहाँ पर आई, तो एक बार डिस्पर्सन हुआ। अब, अब आते हैं यहाँ क्वेश्चन पे, क्या क्या पूछ रहा है। रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन क्या बोला, रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना, परावर्तन हुआ है नहीं, ये तो खत्म हो गया। यहाँ पे देखते हैं फिर से यहाँ पे रिफ्रैक्शन हुआ है, बिल्कुल हुआ है, डिस्पर्सन ये भी हुआ, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी हुआ है, ऑप्शन नंबर बी यही तो होगा आंसर, ठीक है ना, यही तो हुआ है। रिफ्रैक्शन, डिस्पर्सन एंड टोटल क्या बोला है, रिफ्रैक्शन, ये भी खत्म हो गया, ये भी नहीं होगा। टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन तो होता नहीं है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। डिस्पर्सन हुआ, स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ये भी खत्म, स्कैटरिंग तो हुआ नहीं है, तो इसी हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगर आपसे पूछ दिया गया कि कितना रिफ्रैक्शन हुआ, दो, कितना डिस्पर्सन हुआ, एक, तो टी I R कितना हुआ? एक। तो रेनबो भी दो तरह के होते हैं, एक प्राइमरी रेनबो और एक सेकेंडरी रेनबो। सेकेंडरी रेनबो में देखिए क्या होगा, यहाँ पे देखो रेड लाइट आपको ऊपर, रेड जो होगा ऊपर में नजर आएगा, सबसे ऊपर में रेनबो के, नीचे में वायलेट। लेकिन जो सेकेंडरी रेनबो होगा उसमें उल्टा होगा, वायलेट ऊपर नजर आएगा, रेड नीचे आएगा। उसमें क्या होगा, रिफ्रैक्शन दो होते हैं लेकिन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन दो होते हैं, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को मैं बाद में कभी आपको डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। चलिए, which cell organ is known as factory of protein, ठीक है ना। फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन किसे बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, गोल्गी बॉडी और लाइसोसोम, ठीक। तो सेल जो है हमारे अंदर, जो सेल के अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गन है, माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस है, Golgi body, endoplasmic reticulum, lysosome, ठीक है, बहुत तरह के हैं। तो उनमें एक ऑर्गन होता है, ठीक है ना, जो क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ क्या बनाता है, प्रोटीन को बनाता है। अब प्रोटीन को बनाने की वजह से इसको बोलते हैं क्या, फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन। और ये भाई साहब काम कौन करता है, सेल का सबसे छोटा ऑर्गन, वो कौन सा है, राइबोसोम, ठीक है ना। ये स्मॉलेस्ट ऑर्गन भी होता है, इसको ये भी देखिए स्मॉलेस्ट ऑर्गन, ठीक है ना, स्मॉलेस्ट ऑर्गन ऑफ सेल, ठीक है ना। तो सबसे छोटा, देखने में छोटा लगे घाव करे गंभीर, ठीक है ना। प्रोटीन नहीं बनेगा तो फिर तो काम गड़बड़ हो जाएगा भाई, ठीक है ना। तो राइबोसोम क्या करता है, हमारे बॉडी के अंदर क्या करता है, प्रोटीन का निर्माण करता है। माइटोकॉन्ड्रिया को भी देखो क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है पावर हाउस ऑफ सेल बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये बॉडी के अंदर क्या बनाता है, सेल क्या करता है, एटीपी का निर्माण करता है, जो अभी हमने अब देखा था। एटीपी क्या है, करेंसी ऑफ एनर्जी है, ठीक है। लाइसोसोम को क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है सुसाइड बैग, ठीक है ना। ये भाई साहब सुसाइड बैग बोला जाता है, ठीक है ना, सुसाइड, सुसाइड बैग, ठीक है ना, आत्म हत्या की, आत्महत्या की थैली इसको बोला जाता है, ठीक है, और गोल्गी बॉडी, ठीक है। तो यहाँ तक हमने इसको देख लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो यहीं तक, ठीक है। तो यहाँ तक थे हमारे टॉप महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चन थे जो RAILWAY से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो हमारी ये सीरीज चल रही है, जब तक हमारे 2000 क्वेश्चन कंप्लीट नहीं होंगे तब तक हमारी ये सीरीज चलती रहेगी। तो आप लोग यहाँ पे जुड़िए, ठीक है ना, अपने आप को चेक कीजिए आपका लेवल क्या है, कहाँ पे आप फंस रहे हैं, किन क्वेश्चन में फंस रहे हैं। देखिए जब भी आप किसी क्वेश्चन में फंसे तो इसका समझ लीजिए कि वो सेक्शन आपका कमजोर है, आपको उस सेक्शन में काम करना पड़ेगा। और हमेशा मैं बोल रहा हूँ कि एक स्टेप आपको थोड़ा सा आगे एडवांस लेवल में आपको तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि एग्जाम का जो लेवल है वो ऑब्वियसली है कि पिछले साल के तुलना के मुकाबले तो होगा, लेकिन हो सकता है कि उससे एक स्टेप और आगे अगर एग्जाम का लेवल आ जाए, आ जाए, कुछ भी हो सकता है, हमको नहीं पता, लेकिन अगर आ जाए तो आप तैयार हैं, आपकी तैयारी उस तरह की होनी चाहिए ताकि आपका सिलेक्शन हो सके, जो आपका सपना है RAILWAY में एक सरकारी नौकरी का, वो सपना आपका पूरा हो जाए, ठीक है। तो मिलते हैं कल आपसे फिर से 7 बजे, क्योंकि हमारी सेशन ये 5:30 बजे चल रहा था, लेकिन किसी कारणवश हमने इसको 7 बजे शिफ्ट कर दिया। तो 7 बजे से हमारी एक सेशन लाइव रहती है, तो आप लोग जुड़िए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस सीरीज़ का फ़ायदा उठा सकें, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।